पंजाब किंग्स के कप्तान सैम करन और रॉयल चेलेजर्स बिंगलुरू के कप्तान फाफ दू प्लेसिस पर रविवार को खेले गए उनके IPL समबंधित मैचों में लीग के कोड आफ कंडक्ट का उललंगन करने के लिए जुर्माना लगाया गया है RCB टीम के कप्तान फाफ दू प्लेसिस पर केके आर के खिलाफ इदन गार्डन्स में खेले गए मैच के दौरान स्लो ओवर रेट के कारण 12 लाख रुपे का जुर्माना लगा है RCB टीम तैस समय में 20 ओवर का कोटा पूरा करने से एक ओवर पीछे रह गई जिस कारण मौजूदा सीजन में पहली गलती करने की बजह से उन पर ये जुर्माना लगाया गया है वहीं गुजराथ टाइटन्स और पंजाब किंग्स के बीच डबल हेडर के दूसरे मुकाबले में सेम करन को IPL के Code of Conduct के Article 2.8 के अंतरगत लेवल एक अपराद का दोशी पाए जाने पर मैच पीस का 50 प्रतिशत जुर्माना लगाया गया है